वसुदेवसुतं देवां कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वंदे जगद्गुरो। सत्संग में आए सभी Geeta प्रेमियों, आपका हार्दिक अभिनंदन। सज्जनों, पितृदोष के बारे में मैंने आपको सब कुछ बताया। पितृदोष के कारण क्या-क्या होता है, फिर उसका निराकरण कैसे कर सकते हैं, उसके उपाय क्या है, वो सब मैंने आपको बताया। अब देखें, प्रत्येक अमावस्या को पितृदोष दूर करने के लिए, जैसा मैंने पहले भी आपको बताया था, मैं यज्ञ करता हूँ और बहुत जनों का पितृदोष उससे दूर हुआ है। अभी श्राद्ध पक्ष चल रहा है। श्राद्ध पक्ष में पितरों की शांति के लिए, पितरों को खुश करने के लिए ये जो श्राद्ध पक्ष होता है उसमें हम पितरों का तर्पण वगैरह करते हैं और Geeta का पाठ करते हैं और Geeta का सातवें अध्याय का पाठ हम स्पेशल रूप से करते हैं। तो Geeta के सातवें अध्याय के पाठ के बारे में भी मैंने आपको बताया। देखें, कभी-कभी क्या होता है कि अकारणवश अकाल मृत्यु हो जाती है कभी-कभी। उसके कारण कभी-कभी किन्हीं के पितर अधोगति में चले जाते हैं। तो उन अधोगति में गए हुए पितरों का दोष हम कैसे दूर कर सकते हैं? उसका एक ही तरीका है, श्राद्ध पक्ष में जो सर्व पितृदोषकारी अमावस्या आती है उस दिन हमें यज्ञ करना चाहिए। प्रत्येक अमावस्या को हमें पितरों की शांति के लिए Geeta का पाठ करना चाहिए, पितरों की आ, खीर का प्रसाद भोग करना चाहिए। परंतु यह जो सर्व पितृकारी अमावस्या आ रही है, जो 14 अक्टूबर को आ रही है, उस दिन स्पेशल विशेषतया पितरों के मोक्ष प्राप्ति के लिए, पितरों की शांति के लिए, पितरों को खुश करने के लिए हमें Geeta के सातवें अध्याय का यज्ञ करना चाहिए। आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं और प्रत्येक अमावस्या को ये काम करना चाहिए। 14 अक्टूबर को जो सर्व पितृदोषकारी अमावस्या आ रही है उसको तो करना ही करना है, और फिर बाद में प्रत्येक माह की अमावस्या को भी हमें यह यज्ञ करना है। तो यह यज्ञ करने के लिए आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। हर अमावस्या को मैं, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया, पितरों का दोष को दूर करने के लिए मैं यज्ञ करता हूँ, Geeta के सातवें अध्याय का पाठ करता हूँ। तो जो जो भी भक्त, जो जो कोई भी साधक पितृदोष दूर करना चाहते हैं वो मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं और मेरे से बात कर सकते हैं। तो पितरों का दोष दूर होने से घर में जो असमय पीड़ाएं आती रहती है, बाधाएं आती रहती है, कभी-कभी शादी किए हुए 5 साल 10 साल हो गए पर संतान प्राप्ति नहीं हो रही है, कभी-कभी बच्चे बहुत अच्छे पढ़ लिख गए हैं, नौकरी लग गई है, शादी नहीं हो रही है, कभी-कभी अकारणवश ऐसी ऐसी समस्या आ जाती है कि जिसका बारे में आप सोच भी नहीं सकते हो।
अच्छा, अनायास ही एक्सीडेंट का हो जाना, अनायास किसी को कोई रोग लग जाना, तो ये सब पितरों की जब अशांत होते हैं पितर हमारे, तो ये सारी बातें होते हैं। तो पितरों की शांति के लिए जैसा मैंने आपको पहले बताया, प्रत्येक अमावस्या को खीर का प्रसाद भोग लगाना चाहिए और पितरों की शांति के लिए हमें Geeta के सातवें अध्याय का स्पेशल पाठ करना चाहिए। और चौदह अक्टूबर को जो सर्व पितृ दोषकारी अमावस्या आ रही है, उस दिन तो जरूर जरूर आपको Geeta के सातवें अध्याय का पाठ कराना है। और जो कोई भी भक्त मेरे से कांटेक्ट करना चाहे वो मेरे से कांटेक्ट करता है पितरों का दोष दूर करने के लिए। जय श्री कृष्णा, जय गुरुदेव, हरे कृष्णा।